नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आभा और SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान की ताजा खबरें फटाफट अंदाज में। नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान और श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। प्रदेश में तकरीबन 10 माह के अंतराल के बाद 18 जनवरी से स्कूलों में शिक्षण कार्य शुरू होगा। इन स्कूलों का निरीक्षण का कार्य आईएएस और आरएएस अधिकारी करेंगे। मुख्य सचिव निरंजन आर्य ने इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किए हैं और उन्हें 18 जनवरी से 22 जनवरी तक अपने नजदीकी स्कूलों में विजिट करने के लिए कहा है। ये अधिकारी स्कूल में जाकर ये देखेंगे कि स्कूलों में कक्षा 9 से 12 तक के लिए विद्यार्थियों के लिए शुरू होने वाली क्लासों में कोरोना को देखते हुए सुरक्षा से जुड़े जरूरी दिशा निर्देशों की पालना की जा रही है या नहीं। मुख्य सचिव की ओर से लिखे गए अर्धशासकीय पत्र के मुताबिक राज्य में स्कूलों में अभिभावकों की सहमति से कक्षा 9 से 12 तक के विद्यार्थियों के लिए कक्षा शिक्षण कार्य शुरू होगा। देश भर में जारी कोरोना वैक्सीनेशन के पहले दिन राजस्थान के जयपुर में संभवतः देश के सबसे उम्रदराज व्यक्ति को टीका लगा। चौरानवे साल के डॉक्टर प्रेमचंद डांडिया ऐसे शख्स हैं जो इस उम्र में सवाई मानसिंह मेडिकल कॉलेज में सेवाएं दे रहे हैं। इसके लिए वे कोई पैसा भी नहीं लेते। वैक्सीन लेने के बाद उन्होंने कहा कि आज मुझे अपने उस स्टूडेंट की याद आ रही है जो इस महामारी में अपनी जिंदगी गंवा बैठा। शायद उस समय वैक्सीन होती तो आज मेरा स्टूडेंट हमारे साथ होता। राजस्थान में कंगाली की मार झेल रहे शहरी निकायों की जनता के लिए गुड न्यूज आई है। राजस्थान के निकायों की आर्थिक स्थिति को सुधारने की दिशा में अशोक गहलोत सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। राजस्थान की सरकार सूबे के नगरीय निकायों की आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए राजस्थान अर्बन डेवलपमेंट फंड को पुनर्जीवित करेगी। इस फंड के माध्यम से निकायों को उनकी जरूरत के अनुसार सरकार के निर्णय पर फंड दिया जाएगा, जिससे जनता से जुड़े विकास कार्य रफ्तार पकड़ सकेंगे। फंड मिलने से नए विकास कार्य शुरू हो सकेंगे, वहीं अटके विकास कार्य भी पूरे हो सकेंगे। जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय एवं संभाग के जोधपुर, पाली, जालौर, बाड़मेर और जैसलमेर जिले के संबद्ध सभी महाविद्यालयों की विशेष परीक्षाएं 11 फरवरी से प्रस्तावित है। ये परीक्षाएं पूरक परीक्षाओं के साथ होंगी। परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर के आर गेनवा ने बताया कि विश्वविद्यालय की सितंबर अक्टूबर में हुई सामान्य परीक्षा के दौरान कई विद्यार्थी कोविड 19 कंटेनमेंट जोन और राज्य से बाहर होने के कारण शामिल नहीं हुए थे। ऐसे विद्यार्थी विश्वविद्यालय की विशेष परीक्षा में बैठ सकते हैं। जिन विद्यार्थियों ने 10 नवंबर तक विशेष परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए प्रार्थना पत्र मय आवश्यक दस्तावेज के परीक्षा अनुभाग में जमा करवाए हैं, केवल उन्हीं विद्यार्थियों को विशेष परीक्षा में बैठने की अनुमति होगी। भारतीय जनता पार्टी ने निकाय चुनाव में जीत का दावा किया है, मगर प्रत्याशी चयन में देरी की वजह से पार्टी तीन सौ पचानवे वार्डों में प्रत्याशी नहीं उतार पाई है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने इसे रणनीति का हिस्सा बताया है, मगर इसके पीछे टिकट चयन में देरी को वजह बताया जा रहा है। पार्टी ने सभी निकायों पर 14 जनवरी को टिकट तय किए थे, जबकि 15 जनवरी नामांकन का आखिरी दिन था। ऐसे में मतदान और मतगणना से पहले ही भाजपा एक स्टेप पीछे नजर आ रही है। भाजपा मुख्यालय पर पूनिया ने प्रेस वार्ता में बताया कि पार्टी दो हज़ार छह सौ सैंतीस वार्डों में अपने प्रत्याशी मैदान में उतारे हैं। पार्टी रणनीति के तहत तीन सौ पचानवे वार्डों में प्रत्याशी नहीं खड़े किए हैं।
कोरोना महामारी के बीच भारत में दुनिया के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान की शुरुआत हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका शुभारंभ किया। राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य स्तरीय कोविड वैक्सीनेशन कार्यक्रम का आगाज किया। इसके साथ ही सभी जिलों में कोरोना टीकाकरण शुरू हो गया। देश के साथ ही प्रदेश में भी वैक्सीनेशन की शुरुआत हो गई है। राजस्थान में सबसे पहले स्वास्थ्य कर्मियों की वैक्सीनेशन प्रक्रिया शुरू की गई है। प्रदेश के परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास का कहना है कि कोरोना अब कल की बात है। वैक्सीन आने के बाद रहा सहा डर भी खत्म हो जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रदेश का कोरोना प्रबंधन देश में शीर्ष पायदान पर रहा है। अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेतृत्व में वैक्सीनेशन मैनेजमेंट भी उम्दा होगा। साल भर में पूरे प्रदेश के लोगों को कवर कर लिया जाएगा। और अब खबरें श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्री गंगानगर जिला मुख्यालय पर मीरा चौक से चहल चौक मार्ग पर सत्यम हॉस्पिटल के सामने तेज रफ्तार कार पलट गई। हादसे में कार सवार को मामूली चोटें आई हैं। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार मीरा चौक की तरफ से तेज रफ्तार से चहल चौक की तरफ जा रही स्विफ्ट डिजायर कार चालक ने रिक्शा को बचाने के लिए अचानक कट मारा तो कार पलट गई। आसपास के लोगों ने चालक को बाहर निकाला, उसकी मामूली चोटें आई हैं। हादसे के चलते यहां काफी देर तक यातायात व्यवस्था ठप हो गई। जवाहर नगर पुलिस ने हादसे की सूचना होने से इनकार किया है। श्रीगंगानगर जिले में कोविड टीकाकरण के अभियान के पहले दिन जिले भर में 309 कोरोना वॉरियर्स को टीका लगाया गया। सीएमएचओ डॉक्टर गिरधारी लाल मेहराड़ा ने बताया कि जिला अस्पताल में उनसठ, सादुलशहर में छियासठ, सूरतगढ़ में 40, श्रीकरणपुर में छियासठ कर्मियों को वैक्सीन लगाई गई। आशा सहयोगी ने नर्सिंग कर्मी व चिकित्सकों को वैक्सीन लगाई गई। अगला सत्र 18 जनवरी को होगा। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर पुलिस लाइन में पुलिस कप्तान ने जिले भर के पुलिस अधिकारियों के साथ क्राइम मीटिंग की। इस दौरान पुलिस अधीक्षक ने अनेक मामलों में पुलिस अधिकारियों को प्रभावी कार्रवाई करने के निर्देश दिए। पुलिस अधीक्षक ने लंबित प्रकरणों का निस्तारण करने, लंबित प्रकरणों का अभियान चलाकर कोर्ट में चालान करने, महिलाओं, बच्चों व कमजोर वर्गों के मामलों में शीघ्रता से कार्रवाई करने के निर्देश दिए। पुलिस अधीक्षक ने 18 जनवरी से 17 फरवरी तक चलने वाले राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह के दौरान लोगों को यातायात नियमों के प्रति जागरूक करने के निर्देश दिए। एसपी ने जुआ, सट्टा, अवैध शराब की बिक्री करने वालों पर प्रभावी कार्रवाई के निर्देश भी दिए। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर राष्ट्रीय किसान मोर्चा ने मुख्यमंत्री के नाम एक ज्ञापन जिला कलेक्टर को सौंपकर किन्नू, आंवला, मौसमी, नींबू और पपीता आदि फलदार फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने की मांग की। मोर्चा के पदाधिकारियों ने जिला कलेक्टर को बताया कि श्रीगंगानगर को किन्नू का हब कहा जाता है, लेकिन यहाँ के किन्नू उत्पादक की हालत के हालात समझने वाला शायद कोई नहीं है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर हिंदुस्तान स्काउट एंड गाइड के जिला ऑर्गेनाइजर संदीप मांझू के नेतृत्व में स्काउट गाइड ने रंगोली बनाकर कोरोना वैक्सीन का स्वागत किया। स्काउट गाइड टीम ने सुखाड़ा सर्किल भारत माता चौक पर कोरोना वैक्सीन के श्रीगंगानगर आने पर मनीष कुमार, विकास कुमार और रेंजर पूजा सोनू द्वारा कोविशील्ड बनेगी ढाल, राजस्थान है तैयार रंगोली बनाकर आम लोगों को जागरूक किया। सूचना एवं जनसंपर्क कार्यालय की सहायक निदेशक रितु सोडी ने स्काउट गाइड टीम को स्लोगन लिखकर दिया था।
हनुमानगढ़ जिले की गोलूवाला पुलिस ने गश्त के दौरान बाइक सवार युवक को पोस्त और अफीम सहित गिरफ्तार कर लिया। आरोपी के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया है। थाना प्रभारी ओम प्रकाश सुथार ने बताया कि खारा चक के सुखचैन सिंह को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से 200 अफीम और डेढ़ किलो पोस्त बरामद की गई है। आरोपी बाइक पर मादक पदार्थों की सप्लाई लेकर जा रहा था। पुलिस ने ऑपरेशन प्रहार के चलते नशे के तस्कर को दबोचा। तो अपने आसपास की और भी नई ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।